बहुत शौक था ना कश्मीरियों से नाता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, अब गाइए गाना। अरे संडास की प्रॉब्लम है हमारे यहाँ। 14 अगस्त 1947 के बाद ये प्रॉब्लम क्रिएट हुई थी, क्योंकि हमारे पश्चिमी बॉर्डर पर संडास था, वो अलग बन गया हमसे मुल्क। अब कहां जाएं? समय लगता है। सुन लो उमर अल्ताफ, जाहिल इंसान, सीख लो, तुम्हारे अब्बू कुछ सिखा रहे हैं तुम्हें।
अभी सिखों का एक अलग मुल्क खालिस्तान भी बनेगा।
तुम जैसे नालायक बच्चे जिंदगी में कुछ नहीं कर पाते, अब्बू की बात नहीं मानते, फिर दर दर की ठोकरें खाते हैं, साइकिल की पंचर की दुकानें लगाते हैं।
अभी तो खालिस्तान भी बन रहे हैं। अभी खालिस्तान बनेगा।
मेरी बात सुन लो, अपने अब्बू की बात सुन लो।
नवजोत सिद्धू खालिस्तान का वजीर आला होएगा।
तुम्हारे अब्बू का नाम Major gaurav Arya, सुन लो मेरी बात।
आपने सबसे पहले घबराना नहीं है।
दोस्तों, पीओके यानी पाक अधिकृत क्षेत्र में फिर से आज़ादी की मांगें उठने लगी हैं और वहां के लोग अखंड कश्मीर की मांग रख रहे हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, pakistan के नेताओं ने यह भी बयान दिया है कि यदि इमरान खान का pakistan में यही हाल रहा तो हम यहाँ पे India को बुला लेंगे। तो दोस्तों, आज के वीडियो में आप देखेंगे कि जब रिपब्लिक भारत न्यूज चैनल के एंकर ने पाकिस्तानियों से ये पूछा कि पीओके कब भारत को लौटा रहे हो, तो इस पर पाकिस्तानी अच्छे खासे भड़क गए, लेकिन Major gaurav Arya ने अपने तर्क से सभी की बोलती बंद कर दी और पाकिस्तानी राजनीतिक विशेषज्ञों को उनकी औकात दिखा दी। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं मेन वीडियो, और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में bell icon को प्रेस कर लेना ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल जाए। और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, राम राम।
फिर इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि आने वाले वक्त में जी ये एक वीडियो मेरे ख्याल से वहां पर एक लोकल लड़ाई हुई है जिसको बार-बार हिंदुस्तानी मीडिया दिखा रहा है, इसके बारे में हम भी बहुत बोले हैं।
मारिया इकबाल तराना, आपकी एक भी दलील, आपकी एक भी दलील फैक्ट के ऊपर फिट नहीं बैठती है। मारिया, आपकी एक भी दलील फैक्ट के ऊपर फिट नहीं बैठती है। मैं आपको याद दिलाता हूं, 1971 में आपके दो टुकड़े किए, आप कुछ नहीं कर पाए। हमने जम्मू कश्मीर से 370 हटा दिया, आप ऐसे ही तमाशा देखते रह गए। दुनिया भर के दोस्तों के पास गए, दुनिया भर के मुल्कों के पास गए। Major gaurav Arya, पूरी दुनिया में जाकर, मैं बहुत पीछे नहीं जाता, 71 की बात नहीं करूंगा, मैं अभी 2 साल पहले की बात करता हूं, 5 अगस्त की बात करता हूं, जब 370 हटाया गया, इन्होंने पूरी दुनिया की चक्कर काटे, हर एक मुल्क के जाके पास जाकर अपना दुखड़ा रोया कि साहब देखो हिंदुस्तान ऐसे कर रहा है, लेकिन इनकी सुनने वाला तक एक नहीं था।
जी
और ये बात करते हैं कि ये पीओके को रख लेंगे अपने पास।
देखिए विवेक, धन्यवाद। पहली बात आ, मैं बताना चाहता हूँ, 1994, उन्नीस सौ चौरानबे का इंडियन पार्लियामेंट का एक रेजोल्यूशन है जिसमें इंडियन पार्लियामेंट ने दोनों हाउसेज ने ओवरवेलमिंग मेजोरिटी से रेजोल्यूशन पास करा है कि pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर शामिल गिलगित बाल्टिस्तान भारत का अभिन्न अंग है और हमारा एरिया, और हम पूरी कोशिश करेंगे उसको वापस लेने की। पहली चीज़ ये है। तो ये ऐसी कोई हवाबाजी नहीं करी है एमईए ने, हमारे मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स जो वहाँ के प्रवक्ता हैं, स्पोक्स पर्सन है, इसके ऊपर India का पार्लियामेंट का रेजोल्यूशन है। पहली चीज़, pakistan वहाँ पे जो भी फर्जी चुनाव कराए उसकी जीरो वैल्यू हमारे लिए है, वो सही हो गलत हो उसके बारे में बात ही नहीं करना, वो एरिया हमारा है, वो हम ले लेंगे। तीसरी चीज़, जो आप लोग अक्सर बात करते हैं फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर की pakistan टेलीविजन पे, कि आपके ऊपर फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर India ने मसल्लत कर रखा है, बात बिल्कुल ठीक है। जो आप एफएटीएफ में है ग्रे लिस्ट में, वो कोइंसिडेंस नहीं है। जो आप लोगों के वेस्टर्न बॉर्डर पर ठोका जा रहा है वो कोइंसिडेंस नहीं है। ये दर्जा हरारत बढ़ती रहेगी। बहुत शौक था ना कश्मीरियों से नाता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। अब गाइए गाना। जितना आपने हमारा नुकसान कश्मीर में करवाया है उससे सौ गुना ज्यादा नुकसान pakistan के अंदर होगा, सौ गुना। आप गिनते रहिए, अभी तो शुरू हुआ है मामला। और ये कश्मीर का एरिया सिर्फ नारा नहीं है तराना जी, जो आप, मारिया जी, जो आप सोच रही हैं कि सिर्फ एक नारा है किसी सियासतदान का, यह भारतीय पार्लियामेंट का एक रेजोल्यूशन है जो कि दोनों हाउसेज ने पास करा। और हमारी पार्लियामेंट रबर स्टैंप नहीं है, हमारी पार्लियामेंट सुप्रीम है। आपकी पार्लियामेंट रबर स्टैंप है मैडम, जिसको जो मिलिट्री डिक्टेटर आए अपने बूट के नीचे कुचल दे। भारत की पार्लियामेंट यहां पे बैठती है सर के ऊपर, पाकिस्तानी पार्लियामेंट एक डिक्टेटर, एक फौजी के जूते के नीचे रहती है। जियाउल हक गवाह है, आयूब खान गवाह है, याहिया खान गवाह है, परवेज मुशर्रफ गवाह है।
प्रेम शुक्ला जी, इनको लाहौर वापस कर दिया, एहसान फरामोशी दिख रही है।
शर्म का मुकाम है, तुम लोग लड़ नहीं सकते हो।
इनके नब्बे हजार जवान वापस कर दिए, इन, इनके एहसान फरामोशी दिख रही है।
इन निर्लज्जों से आप क्या अपेक्षा करेंगे? पाकिस्तानी भेड़ियों से, पाकिस्तानी निर्लज्जों से आप क्या
हम इन पर एहसान पे एहसान लादते गए, हमने इनको तरपाल दिए
कितने हजार जवान
अपेक्षा करेंगे?
आजादी के समय, तब जाकर सिर ढककर ये सोते थे, और आज एहसान फरामोशी कर रहे हैं।
वापस कर दिए?
आज तक ये हमारी कृपा से ही जिंदा है जी।
और जो लोग, और जो लोग गधे बेचते हैं वो संडास की बात कर रहे हैं।
pakistan की औकात क्या,
नहीं,
ललित, जो
गधे बेचने वाले देश की,
मैं ये कह रहा हूं, एक
लोग गधे, गधे बेचते हैं,
गधे निर्यात करने वाले देश की क्या
मिनट,
चीन में जाकर गधे बेचते हैं, वो संडास की बात
औकात,
नहीं,
कर रहे हैं।
भैंसे बेचकर प्रधानमंत्री का
एक मिनट,
Major gaurav Arya कुछ कहना चाह रहे हैं
घर चलाने वालों
देखिए
मेजर साहब।
की
एक
जाके अपने
क्या औकात।
मिनट, मैं ये कहना चाहता हूं, यासिर जंजुआ ने यह बोला,
पूरी दुनिया में जो है भीख मंग।
ये संडास फिर मेरे से आगे
यासिर जंजुआ ने यह बोला कि भारत में संडास नहीं है, toilet की प्रॉब्लम है। अरे संडास की प्रॉब्लम है हमारे यहां। चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद यह प्रॉब्लम क्रिएट हुई थी, क्योंकि हमारे पश्चिमी बॉर्डर पर संडास था, वो अलग बन गया हमसे मुल्क। अब कहां जाएं, समय लगता है, समझ गए?
जी जी जी।
ये संडास की बात मत करना यासिर जंजुआ, मेरी बात सुन लो एक और, ये बात सुन लो।
तो फिर, फिर इसीलिए संडास सारे सड़कों पे बने हुए हैं तुम्हारे लोग जाके।
तुम लोग चुनाव करवाओ या चुनाव ना करवाओ, उसकी वैल्यू हमारे लिए जीरो से कम है।
अबे गौरव, तुम्हें चाय पिलाऊंगा, आ जाओ, तुम्हें चाय पिलाऊंगा जैसी अभिनंदन
अब ये बताओ डेढ़ दो खाली कब कर रहे हो? ये एक मिनट, एक मिनट, मैं बताना चाहता हूं, ये मियांवाली का रहने वाला है इमरान खान, ठीक है, और ये रिलेटेड है ए के नियाजी से, जिसने सरेंडर करा था उन्नीस सौ इकहत्तर में, उसी का रिश्तेदार है ये। उसने, उसने pakistan के टुकड़े करे।
आपका मोदी किधर किससे रिलेटेड है?
सुनो मेरी बात सुन लो उमर अल्ताफ, बुरा मत मानो, आज मैं पोल खोल देता हूं तुम्हारे
मोदी को स्कूल तो भेजो। इमरान खान तो ऑक्सफोर्ड से पढ़ा लिखा
ये
इमरान की,
है।
नियाजी, ये नियाजी का
ठीक है।
आपका
रिलेटिव है
ये रिलेटिव है, ये, ये दोनों, ये नियाजी, ये मियांवाली के हैं, मियांवाली पाकिस्तानी पंजाब में है, वहां का पठान है, ये पंजाबी पठान है।
प्रधानमंत्री तो चाय बेचता था और वो स्कूल भी नहीं गया हुआ। आपका प्रधानमंत्री तो स्कूल भी नहीं गया हुआ और वो एक कातिल है गुजरात के मुसलमानों का।
इमरान खान मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, ये मियांवाली, मियांवाली शहर का रहने वाला है।
आपका प्रधानमंत्री तो स्कूल भी नहीं गया। मोदी ने कितनी जमातें पास की हैं मुझे यह बताएं।
ए के नियाजी, जो जनरल ए के नियाजी है, इसी का रिश्तेदार है।
आप मुझे यह बताएं, मोदी ने कोई स्कूल गया हुआ है?
वो पतलून छोड़ के आया था ढाका में, ये कश्मीर में छोड़कर आया है।
मोदी ने स्कूल की शक्ल भी देखी हुई है?
अरे सुन ले, तेरी
जी।
आप अपने आप को डेमोक्रेसी
नॉलेज इंक्रीज हो जाएगी
ए, मेरे पास, मुझे खबर,
कहते हैं?
भाई, कुछ
आपके
मुझे, मुझे सोर्सेज
सीख ले मुझसे।
जिस शख्स को जेल में होना चाहिए वो आपका
से खबर मिल रही है
मेजर की पाठशाला होती है कभी कभी, सीख लो।
प्रधानमंत्री है।
जी।
अपने प्रधान, अभी सिखों का एक अलग जो खालिस्तान भी बनेगा।
सुन लो उमर अल्ताफ, जाहिल इंसान, सीख लो, तुम्हारे अब्बू कुछ सिखा रहे हैं तुम्हें।
कर लिया है
अभी तो
तुम जैसे नालायक बच्चे जिंदगी
तो शर्म नहीं आती है तुम
खालिस्तान भी बन रहे हैं।
में कुछ नहीं कर पाते, अब्बू की
लोगों को, डरपोक लोगों,
अभी खालिस्तान
बात नहीं मानते, फिर दर दर की
डरपोक, शर्म,
बनेगा।
ठोकरें खाते हैं, साइकिल की पंचर की दुकानें लगाते हैं।
शर्म नहीं आती है तुम लोगों
मेरी बात सुन लो, अपने अब्बू की बात सुन
नवजोत सिद्धू खालिस्तान का
आओ ना लड़ने के लिए आओ
लो।
वजीर आला होएगा।
ना।
तुम्हारे अब्बू का नाम Major gaurav Arya, सुन लो मेरी बात।
अभिनंदन को भेजा था, उसको हमने
मुख्यमंत्री उसका, मुख्यमंत्री उसका नवजोत सिद्धू होएगा।
बात यह है, ठीक है, बात यह है कि तुम्हारे आर्मी चीफ ने क्या बोला तुम्हारे पार्लियामेंट्री कमेटी को?
खालिस्तान कब बन रहा है?
तुम्हारे आर्मी चीफ ने यह बोला कि तहरीक तालिबान pakistan और अफगान तालिबान एक ही है।
आप खालिस्तान को खुद ही खाली करोगे या हमें बनाना पड़ेगा?
आज तक तुम कह रहे थे हिंदुस्तान पैसे खिला रहा है, तुम कह रहे थे ना कि टीटीपी को हिंदुस्तान पैसे खिला रहा है।
आप मुझे ये बताएं, खालिस्तान आप खुद ही खाली करेंगे या हमें खाली कराना पड़ेगा?
आज पांच बजे की डिबेट पे भी मैंने यही बात बोली जो आज मैं सात बजे रिपीट कर रहा हूं।
इस तरह चीन आपसे इलाके खाली करा रहे हैं।
अगर हिंदुस्तान पैसे खिला रहा है तो क्या गलत खिला रहा है?
अभी तो चीन आपसे बहुत सारे इलाके खाली करा रहे हैं।
तुम्हारा प्रधानमंत्री भी तो भिखारी है,
मेजर
आपके फौजियों को
वो भी तो पैसे खाता है।
कोई लिमिट होती है
मेजर
अगर तालिबान
कुल्हाड़ों और
और शर्म
पैसे होने भी
पैसे खा रहा है तो क्या गलत कर रहा है?
नहीं आती है
मेजर
तुम सभी पैसे खा
जर्नलिस्ट
मेजर
रहे हो।
मांगने जाते हैं।
पैसे खिलाने के लिए पैसे होने भी चाहिए,
नहीं तो पैसे
हाँ,
pakistan के पास है ही नहीं।
की ज़रूरत क्या है? देखिए तो चीन से ले लेके आ जाते हैं।
अरे ये पूरा मुल्क जब भीख मांगता है, पूरा मुल्क भिखारी है, तो फिर बेचारे
कुल्हाड़ों और डंडों से मारा जा रहा है।
और इनकी पार्टी के लोग कहते हैं, मेजर, इनकी पार्टी के लोग कहते
तालिबानियों को बुरा क्यों कहते हैं ये लोग?
आपके मुल्क के तो
तो तुम
हैं कि जहाँ
फौजी कुल्हाड़े और
तुम लोग
जाते हैं इमरान खान
डंडों से मारे जाते
भीख
वहाँ हाथ फैला लेते हैं
हैं और
हाँ
कि काश कुछ मिल जाए, झोली फैला
आपका मोदी कुछ नहीं कर सकता।
अभी
अमेरिका के पास क्या
करके तो आप लोग
श्वेता,
करने
चलते हैं, ये तो देश है।
श्वेता,
जाते हो कि
और सोच
श्वेता, अभी एक
pakistan से तुम्हारी
रहे हैं
वीडियो आया
इतनी जान निकलती है कि pakistan जरा सा
झोली फैला के आएँगे पीओके मिल जाएगा, ऐसे तो देखिए संभव है नहीं, नहीं
फिरदौस
तुम्हें कोई
संभव है। मैं चाहूँगी ज-, मैं
जी,
चपेट लगाए तो तुम अमेरिका के पास पहुंच जाते हो और शर्म नहीं आती है तुम्हें।
Major gaurav Arya आपके पास आ रही हूँ और मेजर जांजुआ, मेजर जांजुआ और मैं चाहूँगी लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह को ले लीजिए। गुरमीत सिंह जी, बहुत साफ साफ है, इसमें कुछ बहुत इफ और बट नहीं है। पीओके में कैसे इनके खिलाफ नारे लग रहे हैं, ये कहा जा रहा है आजाद करो, आजाद करो, भारत को हमें दे दो, हमें हिंदुस्तान का हिस्सा बनना है। उसको कहने में जांजुआ जी को क्यों दिक्कत होती है, उमर अल्ताफ को क्यों दिक्कत होती है? ये तो सच है कि वो चाहते हैं भारत में आ जाएं।
जनाब अली, आप भारत में जो आजादी की तहरीकें चल रही हैं जरा उनका अहाता कर लो।
ओहो, ये सब एक हिंदुस्तान चैनल पे बैठे बहुत सच बोल।
देखो मैं बता रहा हूं ये पाकिस्तानी, चलो ठीक है आप जवाब
जी जी जी,
भारत में जो आजादी
दो, मैं बताता हूं
लेफ्टिनेंट, लेफ्टिनेंट
की तहरीकें चल
कोई बात
जनरल गुरमीत सिंह।
रही हैं बहुत, उनका अहाता कर लो, pakistan की फिक्र छोड़ दो।
नहीं, जनरल साहब बोल ले, जनरल साहब बोल ले पहले।
तुम लोगों को रात को नींद क्यों नहीं आती है pakistan का सोच के?
अरे वो हमारी जमीन है pakistan की यार, इसलिए नींद नहीं आती। जमींदार लोग हैं, हमारी जमीन छीन ली, वापस चाहिए, इसलिए नींद नहीं आती। जिस दिन आ जाएंगे उस दिन सो जाएंगे चैन से। क्या बच्चों वाली बात कर रहे हो, नींद नहीं आती रात को, पूरा घेर रखा है।
हाँ, 800 साल, 800 साल का रोना है ये, इतनी जल्दी तो खत्म नहीं होगा।
अरे सुनो तो सुनो, 800 साल राज करा है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट विवेक, एक मिनट एक मिनट एक मिनट होल्ड करो।
800 साल तुम्हारे ऊपर हुकूमत की है, इतनी जल्दी तो तुम लोगों को पेट, पेट का दर्द ठीक नहीं होगा।
तुमने 800 साल राज करा है और हमारा राज अभी शुरू हुआ है सात, सात साल पहले।
800 साल
हमें सिर्फ शुरू हुआ है हमारा 7 साल पहले, तो गला क्यों सूख रहा है अभी? क्यों हिंदुत्व हिंदुत्व बोलते हो? 800 साल राज करा है ना, अभी तो हमारी बैटिंग आई है बेटा, अभी तो बैटिंग आई है, अभी बैटिंग शुरू हुई है।
अभी तुम्हें, अभी तुम्हें सबक सिखाएंगे जो तुम सबक सीख रहे हो।
थो, थोड़ा, थोड़ा सा सब्र रखो, अभी थोड़ा सा सब्र रखो, अभी थोड़ा सा सब्र रखो।
8 लाख फौज बिठा के भी तुमसे कश्मीर कंट्रोल नहीं हो रहा, पंजाब तुमसे कंट्रोल नहीं हो रहा, अभी तुम क्या करोगे?
ये 800 साल का जो तुम्हारा जो भूत है ना, ये 800 साल का भूत उतरे।